अपने हर दिन में ये कुछ काम जरूर करना, आपका पूरा जीवन सुधर जाएगा। कई गुना ज्यादा खुश रहोगे, कई गुना ज्यादा काम कर पाओगे, जीवन में समृद्धि होगी, खुशहाली होगी। दोस्तों, सुबह उठते ही ना नकारात्मक ख्याल पैदा होता है बहुत लोगों को, टेंशन पैदा हो जाती है जीवन के बड़े-बड़े विषयों को लेकर, कैसे जीवन चलेगा, ये काम कैसे हो पाएगा, मैं कैसे झेल पाऊंगा, होता है ना। इसका हल निकालने के लिए सुबह उठते ही खुद से बोलो कि ये जीवन मेरा नहीं है, ये ब्रह्मांड मुझे इस जीवन में लेकर आया है किसी कारण से, अपना निमित्त बना के अपने कुछ काम निपटवाने के लिए। उसे मुझ पर भरोसा है कि ये काम मैं कर सकता हूं, इसलिए मुझे लेकर आया है, इसलिए ये मुश्किलें दी हैं, परेशानियां दी हैं, सिचुएशन दी है, कॉम्प्लेक्सिटी दी है। वो सब जानता है। मैं इस जीवन का मालिक नहीं हूं, ये मेरा नहीं है, ये खेल मुझसे खिलवाया जा रहा है, तो मुझे इसे खेल की तरह ही खेलना है। हर चीज को दिल पर नहीं लेना, अपने कर्म करने, हल निकालने का प्रयास करना है, ब्रह्मांड की मदद करनी है इस दुनिया को चलाने में। मैं अपने कर्मों के द्वारा इन परेशानियों को हल करने के द्वारा ब्रह्मांड का मकसद पूरा कर रहा हूं। मैं तो एक हीरो हूं, एक नायक हूं जिसको ये जिम्मेदारी सौंपी गई है। मैं ब्रह्मांड का भरोसा नहीं तोड़ूंगा, उसका निमित्त बना रहूंगा, अपनी तरफ से निष्ठा से हर चीज का हल निकालने का प्रयास करूंगा। वो हल निकले ना निकले वो ब्रह्मांड देखेगा, निमित्त तो उसने मुझे बनाया है, मेरा यहां कुछ नहीं है, ये दुनिया मेरी नहीं है, यहां की कोई वस्तु, कोई व्यक्ति, कोई परिस्थिति मेरी नहीं है। जब भी कहीं भी बैठ रहे हो, काम करने बैठ रहे हो, खाने बैठ रहे हो, कुछ भी करने बैठ रहे हो, उस जगह की थोड़ी सी सफाई करके बैठो, थोड़ा सा डीक्लटर कर लो, फालतू की जो चीजें हैं उनको हटा दो, सिर्फ काम की चीजें आपके सामने होनी चाहिए। और जब भी कहीं से भी उठो, खा के उठ रहे हो, काम करके उठ रहे हो, उस जगह थोड़ी सी सफाई करके उठो। आपके द्वारा की हुई कोई भी गंदगी आपके जाने के बाद वहां पर नहीं होनी चाहिए। दोस्तों, दिनचर्या में ज्यादातर काम ऐसे होते हैं जो हम शौक से नहीं करते, खुशी से नहीं करते, जबरदस्ती करते हैं क्योंकि करना ही करना है, होता है ना ऐसा। और फिर हम उनको डिले करते हैं, प्रोक्रेस्टिनेट करते हैं, उन कामों से बचते हैं, टाइम खराब करते हैं। इससे डील करने का सबसे अच्छा तरीका है कि अपने हर दिन का, हर काम का एक टाइम फिक्स कर लो, खासकर उन कामों का जो जरूर करने हैं। डॉट छह बजे उठ जाना है, आठ बजे नहाना ही नहाना है, नौ बजे काम या पढ़ाई या जो भी आपका मेन काम है दिन का शुरू करना ही करना है, साढ़े छह बजे मुझे गार्डन में होना ही होना है। जैसे ही घड़ी पर वो समय आया, सुइयां वहां पर आई, उस समय आपको सोचना नहीं है, वो काम करना है, खुद को सोचने का मौका ही नहीं देना। सारी परेशानी ही वहां आती है जब हम खुद को कुछ क्षण दे देते हैं सोचने के लिए, क्यों करूं, क्या फायदा होगा अभी इस क्षण में, क्योंकि हमारे मन को, हमारी इंद्रियों को चाहिए इंस्टेंट ग्रेटिफिकेशन, अभी के अभी क्या मिल रहा है और कुछ नहीं मिलेगा ज्यादातर कामों में, लंबे समय में फायदा होगा।
तो घड़ी से कामों को एसोसिएट कर दो, सोचना नहीं है, बस वो काम होना ही होना है, वही मेरे दिन की सफलता है, वही मेरा मकसद है। और कोई भी काम उस समय नहीं कर पा रहे तो ग्लानि का भाव पैदा करना है, खुद को कमजोर समझना है, कम समझना है, असफल समझना है, ताकि दौड़ के वो काम शुरू कर दो। दोस्तों, हर रोज की दिनचर्या में हमें कुछ चीजों से या इंसानों से, कुछ भावों से आकर्षण पैदा होता है, आकर्षित हो जाते हैं, अट्रैक्टेड हो जाते हैं, और फिर वही चीज दिमाग में घूमने लगती है। चाहे वो कोई सुंदर इंसान हो, कोई गाड़ी हो, किसी का फोन हो, किसी के कपड़े हो, किसी की पोजीशन हो, पावर हो, किसी का फेम हो। आपको सिर्फ खुद को उस क्षण में रोककर खुद से एक सवाल करना है, क्या ये वस्तु, क्या ये व्यक्ति, क्या ये चीज मेरे जीवन से ऊपर है? क्या मैं इसके बदले 10 मिनट की अपनी साँसें दे सकता हूं? हर क्षण सांस ले रहे हो, सालों से साँसें लेते आ रहे हो, क्या 10 मिनट की साँसें दे सकते हो उसके बदले? उतने में ही काम हो लेगा आपका। नहीं दोगे, किसी भी चीज के लिए नहीं दोगे, उस चीज का फायदा ही क्या रहेगा? फिर खुद से कहो कि ये सिर्फ भ्रम है, इंद्रियों का भ्रम है, ये मुझे भटका रहा है। आकर्षण का भाव सबसे सस्ता भाव है, तुरंत ऊंचा उठता है, फिर बिल्कुल नीचे गिर जाता है, ग्लानि पैदा करता है। आकर्षण को समझो कि ये आकर्षण है, ये अट्रैक्शन है, ये गलत है, ये मुझे भटका रहा है। और एक बात ये और सोचना कि मैं बहुत ज्यादा आकर्षित हो रहा हूं, पागल हो रहा हूं एक चीज के पीछे, तो कहीं ऐसा ना हो कि प्रकृति मुझसे कुछ बहुत अच्छी चीज लेकर मुझे ये दे दे, कोई सीक्रेट डील क्रैक ना हो जाए प्रकृति और मेरे जीवन के बीच में, जिस वजह से मेरा पूरा जीवन बर्बाद हो जाए। कि चलिए फोन ले ले, इस बीमारी को झेल लियो। हर दिन का आपका कार्य है कि कम से कम 2 से 3 लोगों के चेहरे पर मुस्कान लानी है और एक जीव जंतु को खुशी देनी है, चाहे कुछ खिला दो। कैसे मुस्कान लानी है? प्रेम से बात करनी है, उनकी बातें सुननी है, मदद करनी है, वो आप देख लो कैसे करना है। आपका दिन 3 हिस्सों में डिवाइडेड है और आप उसका एहसास नहीं कर पा रहे तो खुद डिवाइड कर लो। एक है सुबह का समय, जो तैयारियों के लिए बना है, अपने शरीर को, अपने दिमाग को जगाने के लिए बना है, अपने शरीर के लिए कुछ करने के लिए बना है। उस समय सारा ध्यान दिन की तैयारियों पर होना चाहिए, नहाने धोने पर, फ्रेश होने पर होना चाहिए, बाहर जाकर एक्सरसाइज कर कर, प्रकृति के बीच में समय बिताकर शरीर के लिए, मन के लिए कुछ करने पर होना चाहिए। सिर्फ कर्मों का प्लान करना है कि पूरे दिन में क्या-क्या काम करने हैं। शुक्रगुजार होना है कि मुझे आज सुबह मिली है कुछ करने के लिए, आज जीवन मिला है कुछ करने के लिए। फिर आता है दिन का समय। दिन का समय है मेन कर्मों के लिए। जीवन मिला है, ऊर्जा मिली है तो कर्म करने हैं। आप प्रकृति के निमित्त हो किसी ना किसी वस्तु के लिए, किसी ना किसी विषय के लिए, ब्रह्मांड को चलाने के लिए। पूरे दिन निष्ठा से कर्म करना ही आपके हर दिन की सफलता है। निष्ठा के साथ दिन में कर्म करने हैं, थोड़े-थोड़े ब्रेक लेकर कर्म करने हैं, सीखना है, समझना है, गलतियों के सहारे से आगे बढ़ना है, इंप्रूव करना है हर दिन।
खुशी के साथ काम करो। आपको काम करने का मौका मिल रहा है, अनएम्प्लॉयड नहीं हो, आपको डिप्राइव नहीं रखा जा रहा, आपकी थाली पर भोजन है, खुश होकर काम करना है। फिर आता है शाम का समय, रात का समय, रिलैक्स करने के लिए, चिंता करने के लिए बिल्कुल भी नहीं है। बहुत हो गया काम, निष्ठा से काम करा, काम की तैयारियाँ करी, पूरा दिन बिताया, बस शुक्रगुजार होना है, मैंने बहुत अच्छे काम किए, मेहनत लगन से काम किया, मुझे मुक्त रहना है। एंटरटेनमेंट करो, मंदिर जाके आरती करो, परिवार वालों के साथ समय बिताओ, कोई भी अच्छी आध्यात्मिक किताब पढ़ो, ये अध्यात्म का भी समय है। जीवन में अध्यात्म को घोलने का और तनाव को कम करने का समय है, और चैन से सोने के लिए, ताकि शरीर और दिमाग को आराम मिल पाए, अगला दिन अच्छे से जी पाओ। जो समय जिस चीज के लिए बना है, जिस काम के लिए बना है, वही काम करना है, वही दिमाग में रहेगा तो गलत ख्याल नहीं आएँगे, गलत जगह दिमाग नहीं चलेगा, परेशान नहीं रहोगे, कंफ्यूज नहीं रहोगे। दोस्तों, हर दिन एक सा नहीं जीना, जीवन को बोरिंग नहीं बनाना, पूरे जीवन को एक दिन में नहीं समेट देना। हर दिन में कुछ ना कुछ आपके जीवन में ऐड होना चाहिए, चाहे वो कोई अनुभव हो, कोई स्किल हो, प्रैक्टिस हो, किसी चीज में बेहतर बनना हो, चाहे वो सेहत हो, चाहे वो आध्यात्मिक सोच हो, चाहे वो ज्ञान हो, चाहे वो वोकेबलरी क्यों ना हो, नए शब्द ही क्यों ना हो, चाहे वो नए लोगों से बात करके उनको समझना ही क्यों ना हो, कुछ भी हर दिन आपके जीवन में ऐड होना चाहिए। वही काम नहीं करते चले जाना। काम भी कर रहे हो तो इंटेंशन ये होनी चाहिए, मुझे आज और बेहतर बनना है, और प्रैक्टिस करनी है, आज और लोगों का भला करके उठना है, क्या नया सीख रहा हूँ मैं, क्या नया अनुभव कर रहा हूँ मैं, कल से आज में मैं कैसे बेहतर बना, इसका जवाब आपके पास जरूर होना चाहिए दोस्तों। जो भी वस्तु, जो भी विषय आपकी इंद्रियों को तुरंत सुख देता है, वो आपको सिर्फ रिवॉर्ड के रूप में मिलना चाहिए, एक तोहफे के रूप में मिलना चाहिए जिसको आपने कमाया है बहुत मेहनत करके, इंद्रियों को सुखों से दूर रख के। दस बार इंद्रियों को सुख से दूर रखा तो एक बार उसको रिवॉर्ड दोगे। पूरे हफ्ते घर का खाना खाया, सात्विक भोजन किया, तो एक दिन बाहर का खा रहे हो। छह दिन काम पर ध्यान दिया, कर्मों पर ध्यान दिया, तब एक दिन मस्ती कर रहे हो। उल्टा ना हो जाए कि इंद्रियों को दुख, डेप्रीवेशन कम मिल रहा है, सुख ज्यादा मिल रहा है, आपका पूरा जीवन बर्बाद हो जाएगा। बर्बादी की सबसे बड़ी निशानी यही है दोस्तों। इंद्रियाँ तो भूखी है, उनकी भूख बढ़ती चली जाएगी और सेटिस्फेक्शन लेवल कम होते चले जाएगा। वो आपको आदी बना देंगी, दुखी बना देंगी। हर क्षण सुख ढूंढोगे, हर क्षण लगेगा कि मुझे अभी क्या मिल जाए, अभी क्या मिल जाए, और कुछ नहीं मिलेगा, कोई भी चीज सुख नहीं दे पाएगी, फ्रस्ट्रेटेड रहोगे। सुबह उठते ही सबसे पहले बिस्तर छोड़कर बाहर चले जाओ, प्रकृति के बीच में चले जाओ, जहां पेड़ दिख रहे हो, पौधे दिख रहे हो, पंछी दिख रहे हो, आसमान दिख रहा हो। उसके बाद हाथ जोड़कर प्रकृति को नमन करो और कहो, मैं धन्य हूं कि प्रकृति मां ने मुझे जीवन दिया है, ऊर्जा दी है, शरीर दिया है। अपनी सुंदरता को देखने का, महसूस करने का, इन पेड़ पौधों को, आसमान को, हवा को, पंछियों को, जीवों को देखने समझने का, सुख की अनुभूति करने का मौका मुझे दिया है। मैं एहसास करता हूं कि हम सब में, सब जीवों में, सब में एक ही आत्मा है, एक ही ताकत है, एक ही ऊर्जा है। हम सब भगवान का, प्रकृति का हिस्सा है, हम सब एक हैं। जो अलग होने का भाव है वो झूठा है। मैं सबकी भावनाओं की कदर करता हूं, सब जीवों की कदर करता हूं। मैं कामना करता हूं कि सब खुश रहें, सबके जीवन में प्रसन्नता रहे। मेरे अंदर किसी के लिए दुर्भाव नहीं है, किसी के लिए नफरत नहीं है। कोई मेरा बुरा चाहे, अच्छा चाहे, सब खुश रहे, सब प्रसन्नता से अपने अपने कर्म करें, शाम को अपने घर को जाए। यह कामना सुबह उठते ही आपको बाहर जाकर करनी है। इससे आपका मन क्लियर होगा, प्रकृति से जुड़ाव महसूस करोगे, प्रकृति का एहसास कर पाओगे, अंदर से नकारात्मक भाव जैसे नफरत, गुस्सा खत्म होंगे।